Hello friends, welcome to my channel Care Lock and मैं आज आपके साथ Share करने वाली हूँ एक मॉइस्चराइज़र क्रीम का रिव्यू। सो थंबनेल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस क्रीम की बात कर रही हूँ। तो यस गाइज, मैं बात कर रही हूँ अल्प गुडनेस की Coconut Moisturizer Cream के बारे में। तो इस प्रोडक्ट को मैंने बहुत पहले यूज़ किया था एंड ये प्रोडक्ट मैंने पर्पल से परचेज़ किया था। तो अभी ये प्रोडक्ट ख़त्म हो चुका है, लेकिन इसका रिव्यू आपके साथ Share करना बाकी था क्योंकि ये प्रोडक्ट इतने लोग ख़रीदते हैं एंड यूज़ करना चाहते हैं, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि अल्प गुडनेस में ये प्रोडक्ट जो है ये बहुत ही ज़्यादा चलने वाला प्रोडक्ट है। तो इसका रिव्यू तो मुझे Share करना ही था, क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ Share करना चाहती हूँ कि मैंने जब इसको यूज़ किया तो मेरे साथ क्या हुआ और ये प्रोडक्ट मुझे कैसा लगा। तो इसीलिए आज मैं लेकर आई हूँ इसका रिव्यू आपके साथ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर दें एंड नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। एंड अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो डेफिनेटली वीडियो को Like ज़रूर करें। एंड अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो एंड कोई भी बात मुझे पूछनी हो इस प्रोडक्ट के बारे में तो आप मुझे Comment भी कर सकते हैं, मैं बहुत ही जल्दी आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी। So let's start the video. So firstly बात करते हैं इसके पैकेजिंग की। तो आप देख सकते हैं ये एक कंटेनर में है, ये एक कंटेनर फॉर्म में है एंड इसका जो कंटेनर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है एंड ट्रांसपेरेंट कंटेनर है जिससे आप प्रोडक्ट को अंदर देख सकते हैं कि आपके पास प्रोडक्ट कितना है। सो, इसकी जो पैकेजिंग है वो काफ़ी अच्छी है एंड आप लोग तो जानते ही होंगे कि मुझे कंटेनर वाले प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे लगते हैं क्योंकि वो बहुत ही क्यूट लगते हैं एंड जो प्रोडक्ट हम लेते हैं वो बहुत ही ईजी हो जाता है। तो इसीलिए मुझे कंटेनर वाले पैकेजिंग बहुत अच्छे लगते हैं। एंड इसका जो कैप है ना वो बहुत ही टाइटली पैक हो जाता है, मतलब इसको राउंड राउंड करके निकालना होता है एंड राउंड राउंड करके इसको क्लोज़ करना होता है, तो ये बहुत ही टाइटली पैक हो जाता है, मतलब ये ट्रैवल फ्रेंडली है। लेकिन ये जो प्रोडक्ट है ना ये एक ही जगह पे स्टे नहीं रहता है। अगर आपका जो कंटेनर है वो खड़ा रह जाएगा तो जो प्रोडक्ट है वो पूरा नीचे तरफ आ जाएगा। तो इस तरह से जो प्रोडक्ट है वो हिलते रहता है क्योंकि जो प्रोडक्ट है वो बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है। एंड इसके अंदर आपको एक प्लेट दी गई है जो कि आपके प्रोडक्ट को नीचे गिरने से रोकती है एंड वो एक हाइजीन का सिम सिंबल है अगर अंदर आपको कोई और एक प्लेट दी जाती है तो। तो इसमें आपको एक प्लेट भी नज़र आएगी, आप देख सकते हैं वाइट कलर में। एंड अब बात करते हैं इसकी कंसिस्टेंसी की। तो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा ठीक नहीं है, आ, लेकिन हाँ इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी ठीक ज़रूर है, मतलब बहुत ज़्यादा क्रीमी नहीं है लेकिन थोड़ी सी ठीक कंसिस्टेंसी है और बहुत ही बटरी इसका स्ट्रक्चर है जो कि विंटर के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसको ऑल सीज़न के लिए भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये Coconut क्रीम है एंड Coconut हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा है। ये बहुत ही अच्छे से हमारे स्किन को मॉइस्चराइज़ करती है, हमारे स्किन को बहुत ही ज़्यादा नरिश करती है। तो आप इसको विंटर के लिए या अगर आपकी स्किन ड्राई है तो ड्राई स्किन वालों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना वो थोड़ी सी ठीक है, मतलब थोड़ी सी जेल लाइक दिखती है, लेकिन ईज़िली ना स्किन में ब्लेंड नहीं होती है। आपको बहुत ज़्यादा इसको ब्लेंड करना पड़ता है, मतलब बहुत ही कम क्वांटिटी में इसको यूज़ करना पड़ता है एंड बहुत टाइम तक इसको थोड़ा सा ब्लेंड करना पड़ता है क्योंकि ये ईज़िली स्किन में एब्जॉर्ब नहीं होती हैं। तो ये चीज़ मुझे इसकी थोड़ी सी पसंद नहीं आई, अदरवाइज़ काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये। एंड इसकी जो स्मेल है ना वो Coconut Like स्मेल है इसकी, लेकिन थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग स्मेल है, मतलब मेरे नोज़ को तो थोड़ा सा इरिटेशन कर रही थी, बट आफ्टर ऑल काफ़ी अच्छी इसकी स्मेल है, Coconut वाली स्मेल है लेकिन थोड़ी सी इरिटेटिंग है। देन इसका जो डायरेक्शन है यूज़ करने का वो तो सिंपल है, आप जिस तरह से मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं नहाने के बाद तुरंत अपने फेस पे आपको इसको यूज़ करना है। लेकिन आई थिंक ये मेरे स्किन के लिए ना उतनी सूटेबल नहीं थी क्योंकि मेरी स्किन ना थोड़ी सी ऑयली हो जाती है अगर मैं बहुत ही हेवी मॉइस्चराइज़र को यूज़ करूँ। तो मैं अपने स्किन पे बहुत ही लाइट मॉइस्चराइज़र यूज़ करती हूँ एंड ये लाइट मॉइस्चराइज़र में से बिल्कुल नहीं है, ये एक हेवी मॉइस्चराइज़र क्रीम है जो कि ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा है। तो इसको जो यूज़ करने का तरीका है, आप इसको जब जब आपको ड्राइनेस फील हो तब तब आप इसको यूज़ कर सकते हैं एंड आप इस प्रोडक्ट को एज ए नाइट क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसमें दिया गया है Coconut जो कि नाइट में आपकी स्किन को नरिश एंड हाइड्रेट रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो गाइज़ इसकी जो बेनिफिट्स हैं वो यही है कि आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट रखेगा एंड मॉइस्चराइज रखेगा। एंड इसमें जो यूज़ किए गए हैं इंग्रेडिएंट है वो है coconut oil, jojoba oil and aloe vera extract. तो इन मेन इंग्रेडिएंट से इस प्रोडक्ट को तैयार किया गया है। इसके पीछे आपको सारी डिटेल्स दी जाएंगी इस प्रोडक्ट के बारे में। इस प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो है नाइन्टी नाइन रुपीज़, लेकिन मैंने आई थिंक इसको अच्छे खासे डिस्काउंट प्राइस में ही ख़रीदा था पर्पल से। एंड आई डोंट थिंक कि ये प्रोडक्ट आपको ऑफलाइन मिलेगा, बट अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो आप पर्पल से ज़रूर इसे परचेज़ करें। मैं परचेसिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। देन मेरा इस प्रोडक्ट के साथ जो एक्सपीरियंस रहा है वो कुछ ठीक ठाक ही रहा है। ये मेरी स्किन को काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज़ तो करती थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि इसे यूज़ करने के बाद मेरी स्किन जो है थोड़ी सी डार्क लगती थी। इसे यूज़ करने के बाद मुझे थोड़ा सा ऑयलीनेस, हेवीनेस फील होता था।
एंड ये मैं नहीं चाहती हूँ। I like to use a light moisturiser and ऐसे मॉइस्चराइज़र जो मेरी स्किन को ग्लोई बनाए। तो ये जो क्रीम है ये मेरी स्किन को ग्लोई तो नहीं बनाती थी, लेकिन यहाँ हाइड्रेशन देती थी एंड मॉइस्चराइज़ करती थी मेरे स्किन को बहुत अच्छे से। लेकिन मुझे इसकी स्मेल इरिटेट करती थी एंड इसका जो हेवीनेस है ना उससे मुझे बहुत ही चिपचिपा सा फील होता था एंड इसकी जो स्मेल है वो भी मुझे बहुत ज़्यादा हेवी लगती थी। सो दैट्स वाई मैंने इस प्रोडक्ट को अपने फेस पे यूज़ करना बंद कर दिया एंड मैंने इस प्रोडक्ट को बॉडी लोशन की तरह यूज़ किया। एंड uh, कभी कभार मैंने इसको एज अ नाइट क्रीम भी यूज़ किया है क्योंकि इसमें दिया गया है एलोवेरा एंड Coconut जो कि स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। सो मैंने इसीलिए इसको एज अ नाइट क्रीम भी यूज़ किया है। तो गाइज़ मेरा एक्सपीरियंस तो ठीक ठाक ही रहा है, लेकिन मैं इस प्रोडक्ट को बिल्कुल भी रिपर्चेस नहीं करूँगी क्योंकि अगर मैं इसको फेस पे यूज़ नहीं कर पा रही हूँ तो इसे रिपर्चेस करके कोई मतलब नहीं है। तो गाइज़ मैं आपको इसको रेकमेंड करूँगी, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी स्किन ऑयली है एंड अगर आपका नोज़ सेंसिटिव है तो मैं आपको इसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि ये जो क्रीम है ये हेवी है एंड इसकी जो स्मेल है वो भी थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग है। तो ड्राई स्किन वाले इसको ट्राई कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, क्योंकि इसे यूज़ करने के बाद स्किन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती है, क्योंकि मैंने इसको बहुत टाइम तक अपने फेस पे भी यूज़ किया है, लेकिन मेरी स्किन थोड़ी सी डार्क हो जाती थी, सो दैट्स वाई मैंने इसको यूज़ करना बंद कर दिया। बट ये स्किन में फेस में कोई प्रॉब्लम नहीं करती है क्योंकि ये नेचुरल प्रोडक्ट से बनी हुई है, तो इसी वजह से। एंड ये प्रोडक्ट गर्ल्स बॉयज़ दोनों यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसको डेफिनेटली एक बार ट्राई करें, काफ़ी अफोर्डेबल है एंड काफ़ी टाइम तक चल भी जाता है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। सो आई थिंक गाइस आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and take care.